Ghaziabad के हिंडन एयरपोर्ट सिविल टर्मिनल से जैसे ही पिथौरागढ़ के लिए विमान ने पहली उड़ान भरी तो एनसीआर का सपना हकीकत में बदल गया। हिंडन एयरबेस से पहले कमर्शियल विमान की रवानगी के मौके पर उत्तराखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत और केंद्रीय मंत्री वीके सिंह ने शुरुआती पैसेंजर्स को विमान के टिकट खुद अपने हाथों से सौंपे, जिसके बाद लोगों की खुशी का ठिकाना न था।
ये बहुत अच्छा रहा कि finally air service start हुई है। हम लोगों को टाइम वेस्ट कम होगा ट्रैवलिंग में, because 16 to 17 hours of travelling बहुत ज़्यादा लंबा टाइम है और बहुत टायरिंग होता था। एक घंटे में घर पहुंच जाएंगे, इससे ज़्यादा क्या अच्छी बात होगी।
पिथौरागढ़ की ये उड़ान न सिर्फ मुसाफिरों के समय की बचत करेगी, बल्कि उनकी जेब पर भी ज्यादा बोझ नहीं पड़ेगा। पिथौरागढ़ पहुंचने में जहां 14 से 15 घंटे का समय लगता था, वहीं अब महज 1 घंटे में लोग पिथौरागढ़ का सफर कर सकेंगे। हिंडन के पिथौरागढ़ की किराया राशि 2270 रुपये रखी गई। वहीं पिथौरागढ़ से हिंडन के लिए यात्रियों को 200 रुपये ज्यादा चुकाने होंगे। इस मौके पर केंद्रीय मंत्री वीके सिंह ने कहा कि गाजियाबाद के उत्तराखंड से जुड़ने से जिले के व्यापार और देश के टूरिज्म को बढ़ावा मिलेगा।
हम तो बहुत दिनों से इसका उद्घाटन हो गया, सब कुछ हो गया, आज फ्लाइट शुरू हो रही है, तो ये हमारे लिए और गाज़ियाबाद के लिए एक बहुत बड़ी चीज़ है और हम चाहते हैं कि इसके अंदर और फ्लाइट्स आएँ। अभी शुरुआत है, मुझे लगता है कि इसका पश्चिमी उत्तर प्रदेश को बहुत फ़ायदा होगा।
अगली योजना के तहत हिंडन से जल्द ही देहरादून, गुलबर्गा, फैजाबाद, जामनगर, नासिक और कन्नूर के लिए भी विमान सेवा शुरू करने की योजना है।
दिल्ली एनसीआर के हवाई यात्रियों के लिए अब इंदिरा।